Chandrayaan-3 चांद की कक्षा में पहुंच चुका है और वह धीरे धीरे चांद के करीब जा रहा है। भारत का चंद्रयान चांद के दक्षिणी ध्रुव पर लैंड करेगा। यह एक ऐसी जगह है जहां आज तक किसी भी देश का मिशन नहीं उतरा है। लेकिन चांद का दक्षिणी ध्रुव इतना इंपॉर्टेंट क्यों है? वीडियो में आगे बढ़ें उससे पहले 7 अगस्त को ISRO की ओर से जारी इस तस्वीर को आपको जरूर देखना चाहिए। भारत के चंद्रयान ने चांद की पहली तस्वीर जारी की है। चांद की पहले भी आपने तस्वीरें देखी होंगी, लेकिन ये एक ऐसी तस्वीर है जिसे देखकर आपको भारत की स्पेस एजेंसी पर गर्व होगा। ऐसे में इस वीडियो को एक लाइक जरूर दीजिए। चंद्रयान 14 जुलाई को भारत के सपनों के साथ उड़ा था। चंद्रयान के साथ कई इक्विपमेंट गए हैं जो चांद की सतह पर लैंडिंग के बाद 14 दिनों तक कई सारे एक्सपेरिमेंट्स करेंगे। सिर्फ 14 दिन इसलिए क्योंकि चांद पर एक दिन धरती के 14 दिनों के बराबर होता है। चंद्रयान के लक्ष्यों की बात करें तो इसका सबसे प्रमुख लक्ष्य चांद की सतह पर सॉफ्ट लैंडिंग करना है। विक्रम लैंडर के लैंड होने के बाद उसके अंदर से प्रज्ञान Rover निकलेगा जो चांद पर चलेगा। इस Rover में कई यंत्र लगे हैं जो चांद का केमिकल एनालिसिस करेंगे। ISRO का चंद्रयान मिशन पूरी दुनिया के लिए बेहद महत्वपूर्ण होने वाला है। चंद्रयान अगर यहां सफल लैंडिंग कर लेता है तो आने वाले समय में यह नासा को अंतरिक्ष यात्रियों को चांद पर भेजने और इंसानी बस्ती बसाने में भी काम आएगा। चांद पर अमेरिका जा चुका है, लेकिन उसने आज तक कोई भी spacecraft चांद के दक्षिणी ध्रुव पर लैंड नहीं कराया है। नासा ने सुरक्षा के लिहाज से अपने सभी अपोलो मिशन ऐसी जगहों पर लैंड कराए थे जहां कोई बड़ा पहाड़ या उबड़-खाबड़ जमीन न होकर समतल जगह हो। लेकिन अब जब नासा एक बार फिर इंसानों को चांद पर भेजने के लिए अपना आर्टेमिस मिशन चला रहा है, तब उसका प्राइमरी फोकस चांद का दक्षिणी ध्रुव है। तो आखिर दक्षिणी ध्रुव में ऐसा क्या है कि हर कोई यहां जाना चाहता है? इसका जवाब है इंसानों की जिंदगी के लिए सबसे महत्वपूर्ण चीज, पानी। चांद पर जब दिन होता है तो तापमान 120 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच जाता है। वहीं जब यहां रात होती है तो तापमान माइनस 130 डिग्री सेल्सियस तक होता है। ऐसे में यहां पानी की संभावना सतह पर बेहद कम है। लेकिन चांद के दक्षिणी ध्रुव पर सूर्य का प्रकाश लो एंगल पर पड़ता है। यहां आपको सूर्यास्त जैसे नजारा दिखेगा जिसमें लंबी लंबी परछाई बनती है। दक्षिणी ध्रुव पर मौजूद क्रेटर की गहराई में तो कभी सूर्य की रोशनी ही नहीं पहुंचती। यही कारण है कि इसमें तापमान बेहद ठंडा रहता है, जिस वजह से पानी बर्फ के फॉर्म में मौजूद है। स्पेस में पानी बेहद महत्वपूर्ण है। यह पीने के साथ ही हमें रेडिएशन से बचाता है। अगर कभी इंसान चांद पर बस्ती बसाते हैं तो उनकी छतों में पानी जरूर भरा जाएगा, क्योंकि यह सूर्य के रेडिएशन से बचाएंगे।
वैज्ञानिक अगर भाप से चलने वाले spacecraft बनाते हैं तो उनमें भी पानी का ही इस्तेमाल होगा। इसके साथ ही रॉकेट फ्यूल में पड़ने वाला हाइड्रोजन भी पानी से निकाला जा सकता है, लेकिन इस पर फिर कभी बात होगी। तब तक दुनिया और साइंस की खबरों से जुड़े रहने के लिए World Now को सब्सक्राइब कर लीजिए।